नमस्कार बच्चों, इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे एक बहुत इंपॉर्टेंट मल्टीपल चॉइस सेशन जो कि 65 क्वेश्चन का होगा और इसमें जो टॉपिक है वो है Revolt of 1857। ये क्लास एट्थ का भी टॉपिक है, क्लास टेंथ का भी टॉपिक है, तो सारे बच्चे इसको आप कवर कर सकते हो। बहुत अच्छा क्वेश्चंस दिए गए हैं इसमें। फर्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है मंगल पांडे इंसिडेंट, और साथ ही साथ देखिए ये कंपटीशन के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट क्वेश्चन में कहा गया Mangal Pandey incident took place at, तो मंगल पांडे जो इंसिडेंट हुआ था ये कहाँ पे हुआ था? तो A option is Meerut, B option is Barrackpore, C option is Ambala and D option is Lucknow. तो ये हुआ था बैरकपुर में। बैरकपुर कहाँ पे है? कलकत्ता में है, मतलब वेस्ट बंगाल में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया? क्वेश्चन नंबर टू है the immediate cause of India's first war of independence. जो इमीडिएट कॉज था First War of Independence का, आपको पता होगा वो क्या था। तो वो जो रॉयल एनफील्ड, जो एनफील्ड कार्टेज थी, ठीक है, मतलब जिसमें चर्बी रखी हुई थी गाय की और सुअर की, वो मेन कॉज था, जो इमीडिएट कॉज था। तो इसमें आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर बी आ जाएगा। Suspicion about British interference in religion, मतलब ब्रिटिश जो थे वो इंटरफेयर कर रहे थे हमारे रिलीजन में। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया when was the new Enfield rifle with greased cartridge introduced in British Indian army. तो जो जो ग्रीस्ड कार्टेज आई थी वो कब आई भारतीय आर्मी में, जो ब्रिटिश इंडियन आर्मी थी उसमें कब आई थी? क्वेश्चन में कहा गया क्वेश्चन नंबर फोर है with which uprising is Mangal Pandey associated. तो मंगल पांडे बैरकपुर अपराइजिंग से एसोसिएटेड है, आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर फाइव में कहा गया which one of the following conceptions is true about the revolt of 1857। तो Revolt of 1857 के बारे में कौन सी बात सही है? ए ऑप्शन दिया गया Indian historians have described it as a Indian mutiny, बिल्कुल गलत है। British historians have described a war of independence, ये भी गलत है। ब्रिटिश हिस्टोरियंस ने कभी इसको वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस नहीं कहा। सी ऑप्शन देखिए ये सही है और इसमें क्या कहा गया, it gave a death blow to the system of East India's company rule in India. मतलब इन लोगों ने क्या कर दिया था, ईस्ट इंडिया कंपनी को एक तरीके से बंद करने के नौबत पे ले आए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स है who among the following was bestowed with the title Sahib Alam, ठीक है, बहादुर बाय बहादुर शाह। तो बहादुर शाह ने साहब आलम बहादुर टाइटल किसको दिया था? तो जो टाइटल दिया था ये जनरल बख्त खान को दिया था। नेक्स्ट इज, इसमें सी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन है what was the main cause of 1857 revolt. तो 1857 Revolt का जो मेन कॉज था वो पॉलिसीज़ थी, जो ब्रिटिश एम्पायर की गलत तरीके से पॉलिसीज़ भारतीयों के लिए बनाई जा रही थी, वो पॉलिसीज़ थी। Next is question number eight, the first war of independence started from. तो कहाँ से स्टार्ट हुआ? तो A option is Lucknow, B option is Jhansi, C option Meerut and D option is Kanpur. तो ये कहाँ से स्टार्ट हुआ था? मेरठ से स्टार्ट हुआ था। नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर नाइन में कहा गया है the first event relating to the war of independence of 1857 was. तो पहला जो इवेंट हुआ 1857 रिवॉल्ट का वो क्या हुआ था? तो इसमें अगर इनके हिसाब से देखा जाए, जो ऑप्शंस दिए गए हैं उसमें देखा जाए तो सबसे पहले जो लोग थे, जितने भी सिपाही थे, ठीक है, सिपाही थे, वो किधर चल दिए थे? रेड फोर्ट की तरफ चल दिए थे बहादुर शाह जफ़र से मदद लेने के लिए और उनको बताने के लिए कि हम आपको अपना राजा घोषित करते हैं और अब आपके हिसाब से हम लोग काम करेंगे और पूरे भारत से ब्रिटिशर्स को रिमूव कर देंगे। नेक्स्ट बोला गया है सिंबल, जो 1857 रिवॉल्ट था उसका सिंबल क्या था, स्ट्रगल का सिंबल क्या था? तो इसका सिंबल था लोटस एंड चपाती, ठीक है, लोटस मतलब कमल, चपाती मतलब रोटी, तो कमल और रोटी। नेक्स्ट इलेवेंथ क्वेश्चन में कहा गया है which one of the following centres of uprising of 1857 was recaptured by English. तो इंग्लिश ने रिकैप्चर किसको कर लिया था? तो दिल्ली को इन लोगों ने रिकैप्चर कर लिया था 1857 के रिवोल्ट के बाद। नेक्स्ट में कहा गया the birth place of Maharani Lakshmibai. तो रानी लक्ष्मीबाई के बारे में आपको पता होगा, झांसी की रानी भी इनको कहा जाता है, लेकिन इनका बर्थ प्लेस जो है वो झांसी नहीं है। बर्थ प्लेस क्या है इनका? बर्थ प्लेस है वाराणसी, ठीक है, मणिकर्णिका घाट पे ये पैदा हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13 है, इसीलिए इनका नाम मणिकर्णिका भी रखा जाता है। एक पिक्चर भी आई थी मणिकर्णिका, आप लोगों ने देखी होगी। 13 में कहा गया who among the following was the leader of revolt during 1857 at Bareilly. तो बरेली पे जो, अ, रिवॉल्ट हुआ था 1857 का, उसको कौन लीड कर रहा था? तो इसको लीड कर रहे थे खान बहादुर खान। बहुत इंपॉर्टेंट लीडर है खान बहादुर खान, इनके बारे में याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 14 में कहा गया where is the samadhi of Maharani Lakshmibai situated. तो रानी लक्ष्मीबाई जी की जो समाधि है वो कहाँ पर सिचुएटेड है? तो ग्वालियर में सिचुएटेड है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 15 में कहा गया Maharani Lakshmibai had combated in the last battle against. तो लास्ट बैटल जो महारानी लक्ष्मीबाई ने लड़ा वो किसके साथ लड़ा था? हग रोज, H U G H, Hugh Rose के साथ लड़ा था। Next is question number 16, the revolt of 1857 Lucknow में किसने लड़ा था? तो लखनऊ में जो लीड किया था वो बेगम न-, हजरत महल ने लीड किया था। तो इसमें बेगम ऑफ अवध इसका आंसर सही हो जाएगा, that is option number A. Tantia Tope कहाँ पे थे? तो ये थे कानपुर। रानी लक्ष्मीबाई आपको पता है, झांसी नाना साहब भी कानपुर। नेक्स्ट में कहा गया है क्वेश्चन नंबर 17 है the revolutionary women who led the revolution of 1857 in Awadh. तो अवध मतलब एक तरीके से आज का अवध है, जिसको लखनऊ या फैज़ाबाद कह सकते हैं। तो अवध में अगर देखा जाए, अवध में अगर देखा जाए तो लीड कौन कर रहा था? तो बेगम हज़रत महल लीड कर रही थी। क्वेश्चन नंबर 18 है, इसमें कहा गया the largest number of soldiers participated in the struggle of 1857 came from. तो सबसे ज़्यादा स्ट्र-, जो सोल्जर्स आए थे वो कहाँ से आए थे? वो आए थे अवध से, ठीक है, अवध से सबसे ज़्यादा सोल्जर्स ने पार्टिसिपेट किया था रिवॉल्ट ऑफ 1857 में। नेक्स्ट नाइनटीन्थ क्वेश्चन है who among the following was the leader of 1857 uprising at Allahabad. तो इलाहाबाद में जो 1857 की अपराइजिंग हुई थी उसको लीड कौन कर रहे थे? तो उसको लीड कर रहे थे मौलवी लियाकत अली खान। तो लियाकत अली खान जो थे वो इलाहाबाद से लीड कर रहे थे इस रिवोल्ट को।
नेक्स्ट में कहा गया who was the leader of 1857। अब लखनऊ में लीडर कौन था? तो अभी आपको पता है हज़रत महल थी, बेगम हज़रत महल, तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट में कहा गया ट्वेंटी फर्स्ट है who was the commander in chief of Nana Sahib. तो नाना साहब के जो कमांडर इन चीफ थे वो कौन थे? तो ये थे टांट्या टोप, ठीक है, तांत्या टोपे थे, तो ये याद रखिएगा, सी ऑप्शन इसमें सही है। ये कौन थे? नाना साहब के कमांडर इन चीफ थे। Azimullah Khan was the adviser to, तो अजीमुल्ला खान किसके एडवाइज़र थे? तो ये भी नाना साहब के एडवाइज़र थे। तो देखिए कमांडर इन चीफ कौन था? कमांडर इन चीफ थे तांत्या टोपे, ठीक है, और अगर एडवाइज़र पूछा जाए तो एडवाइज़र कौन थे? तो नाना साहब के एडवाइज़र थे Azimullah Khan. Next is with reference to the revolt of 1857, who of the following was betrayed by the friend. अपने दोस्त से किसने, मतलब किसको धोखा दिया था उनके दोस्त ने ही, और जिसकी वजह से उनकी डेथ कर दी थी, मतलब मार दिया था ब्रिटिशर्स ने, तो ऐसा हुआ था तांत्या टोपे के साथ में, ठीक है। Next is question number 24, the real name of which of the following leaders of 1857 was Ramchandra Pandurang. तो रामचंद्र पांडुरंग और किसका नाम है? तो तांत्या टोपे का नाम है रामचंद्र पांडुरंग। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन में कहा गया Indians were assured of many things in declaration of Queen Victoria in 1858, ठीक है। Which among the following assurance was fulfilled by British government. तो कौन सा ऐसा एश्योरेंस था जो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने फुलफिल कर दिया था? तो ए ऑप्शन जो है वही सही है। और इसमें क्या कहा गया, policy of annexation will be amended. जो annexation policy doctrine of lapse आ गया था, जो एनेक्स करे जा रहे थे लोग अपने स्टेट्स को, वो क्या कर दिया था इन्होंने, अबेंडन कर दिया था। तो ए ऑप्शन इसमें सही है। Next, who was the leader of Bihar में बताना है जो रिवॉल्ट ऑफ 1857 हुआ जगदीशपुर में, उसका लीडर कौन था? तो उसके लीडर थे बाबू कुंवर सिंह, ठीक है। तो कुंवर सिंह के बारे में याद रखिएगा, इन्होंने कहाँ से लीड किया था? बिहार में जो जगह है जगदीशपुर, वहाँ से इन्होंने लीड किया था। 27 में कहा गया who which one of the following commission is associated with army reorganisation after the suppression of revolt of 1857। अब देखिए जब रिवोल्ट ऑफ 1857 हो गया तो आपको पता है क्योंकि आर्मी ने ही रिवोल्ट कर दिया था, तो आर्मी का अब रीऑर्गेनाइजेशन करना था, मतलब फिर से एक तरीके से नई तरीके की आर्मी बनानी थी। अब उसके लिए जो कमीशन सेटअप हुआ उसका नाम क्या था? तो उसका नाम था पील कमीशन, ठीक है। तो Peel commission is the correct answer. Twenty eighth में देखिए क्या कहा गया, after the revolt of 1857 the British recruited the soldiers from. अब देखिए जब रिवोल्ट ऑफ 1857 हो गया, क्योंकि अब आगे सोल्जर्स की ज़रूरत पड़ी, अब पुराने सोल्जर्स तो क्योंकि बागी हो चुके थे तो उनको हम लोग नहीं रख सकते थे, वो लोग ये नहीं रख सकते थे, तो इनको किसको रखा? गुरखास को रखा, सिख्स को रखा, पंजाबीज़ जो कि नॉर्थ के थे उनको रखा। ट्वेंटी नाइन्थ में देखिए क्या कहा गया, when did Queen Victoria declare taking over of Indian administration under British crown. तो अभी तक ईस्ट इंडिया कंपनी चला रही थी भारत को, अब इसके बाद कौन चलाने लग गया? ब्रिटिश क्राउन चलाने लग गया। क्वीन विक्टोरिया ने ये चीज़ डिक्लेयर कब करी थी? ये डिक्लेयर करी थी 1 नवंबर 1858 को, ठीक है। तो ये डेट याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। डिक्लेरेशन हुआ था ए वन नवंबर 1858 में।
नेक्स्ट में कहा गया है who among the following was the leader of revolution of 1857 in Assam. तो असम की अगर बात करी जाए तो असम में जो 1857 का रिवॉल्ट चल रहा था उसको लीड कौन कर रहा था? तो दीवान मनीराम दत्ता कर रहे थे। ठीक है, तो Diwan Maniram Datta is the correct answer. 31 में कहा गया है the centre of 1857 revolt in Bihar, ठीक है, वॉज, अब 1857 में जो रिवॉल्ट हुआ उसका मेन सेंटर क्या था बिहार में? जगदीशपुर था। ठीक है, next is which person of Jagdishpur took the lead of revolutionary 1857। तो जगदीशपुर से लीड कौन कर रहा था? अभी हमने बताया था आपको, ये कर रहे थे कुंवर सिंह। ठीक है, द किंग ऑफ जगदीशपुर, अब जगदीशपुर के किंग कौन कौन थे? तो ये कुंवर सिंह ही जगदीशपुर के किंग थे। थर्टी फोर्थ क्वेश्चन में क्या कहा गया है, who defeated the joint army of British and Jodhpur during the revolt of 1857। देखिए बड़ा तगड़ा तगड़े इंसान के बारे में बात हो रही है, इन्होंने आर्मी और जोधपुर दोनों की आर्मी को डिफीट कर दिया। ठीक है, अकेले वो भी, और वो कौन थे? वो थे ठाकुर कुशल सिंह ऑफ औवा। ठीक है, तो इसमें डी ऑप्शन सही है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 35 देखिए, which among the following place was not the centre of revolution of 1857। अब 1857 में आपको बताना है कौन सी ऐसी प्लेस है जो सेंटर नहीं था 1857 के रिवॉल्ट का। तो अजमेर था, नीमच था, औवा था, जयपुर नहीं था, तो इसमें बी ऑप्शन सही है। यहाँ पे कोई भी रिवॉल्ट का काम नहीं हो रहा था। ठीक है, next is question number 36। इसमें देखिए क्या कहा गया, who of the following had struggled against Britishers in 1857। आपको बताना है इनमें से ऐसे कौन हैं जिन्होंने 1857 के रिवोल्ट में स्ट्रगल किया है। तो चंद्रशेखर आज़ाद ने नहीं किया, रामप्रसाद बिस्मिल ने भी नहीं किया, माखनलाल चतुर्वेदी जी ने भी नहीं किया, किसने किया है? शहादत खान ने किया है। ठीक है, next is question number 37, who of the following was the bitterest enemy of British during the revolt of 1857। मतलब सबसे ज़्यादा जो ख़तरनाक थे एनिमी ब्रिटिश के 1857 के रिवॉल्ट में, वो कौन थे? तो वो थे मौलवी अहमदुल्लाह शाह। और ये कहाँ से लड़ रहे थे? अवध से लड़ रहे थे, मतलब फैज़ाबाद से लड़ रहे थे। ठीक है, अवध में ये लीड कर रहे थे किसको? 1857 के रिवॉल्ट को। Revolt of 1857 was witnessed by the poet. तो किस पोएट ने विटनेस किया है रिवॉल्ट ऑफ 1857? तो गालिब ने। ठीक है, मिर्ज़ा गालिब के बारे में आप लोग ने सुना होगा। अब इनका रेजिडेंस क्या था, क्वेश्चन में पूछा गया है। अगले क्वेश्चन में कहा गया है मिर्ज़ा गालिब का ओरिजिनल रेजिडेंस क्या था, तो ये था Agra. Next is question number 40, who among the following was not associated with the revolt of 1857। Revolt of 1857 से कौन एसोसिएटेड नहीं है? तांत्या टोपे हैं, रानी लक्ष्मीबाई भी हैं, बहादुर शाह जफर भी हैं, भगत सिंह नहीं है, तो इसमें डी ऑप्शन सही है। 41 देखिए, who among the following was not related with the revolt of 1857। इनमें से कौन है? बेगम हजरत महल लखनऊ से हैं, कुंवर सिंह भी हैं, उधम सिंह नहीं है। ठीक है, तो उधम सिंह इसमें गलत हो जाएगा, मौलवी अहमदुल्ला शाह भी हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 42 देखिए, 42 में देखिए क्या कहा गया, which dynasty supported British maximum during 1857 freedom movement. तो किस डायनेस्टी ने सबसे ज़्यादा ब्रिटिशर्स को सपोर्ट किया था 1857 के रिवॉल्ट में? तो वो थे सिंधिया। ग्वालियर के जो सिंधिया थे उन्होंने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया था।
नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 42 है, the educated middle class in India. अब जो एजुकेटेड थे, एजुकेटेड लोग थे, मिडिल क्लास जो लोग थे, इन लोगों ने 1857 के रिवॉल्ट में क्या किया था, क्या योगदान था? तो इनका कोई भी योगदान नहीं था, ना ये सपोर्ट कर रहे थे इसको और ना ये अपोज कर रहे थे, तो ये न्यूट्रल थे। तो सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। 44 में देखिए क्या कहा गया, which of the following territories was not affected by the revolt of 1857। तो रिवॉल्ट ऑफ 1857 में कौन सी टेरिटरी पे कोई प्रभाव नहीं पड़ा? ठीक है, तो ये थी चित्तौड़, क्योंकि झांसी पे पड़ा था, जगदीशपुर पे पड़ा था, लखनऊ पे पड़ा था, चित्तौड़ का यहाँ कोई लेना देना नहीं था। Who was the governor general of India during the revolt of 1857? 1857 revolt के टाइम पे गवर्नर जनरल कौन थे? तो लॉर्ड डलहौसी नहीं थे, लॉर्ड मिंटो भी नहीं थे, बेंटिक पहले गवर्नर जनरल, पहले गवर्नर जनरल थे। इसका आंसर क्या हो जाएगा? लॉर्ड कैनिंग हो जाएगा। नेक्स्ट में कहा गया who was the governor general of India during sepoy mutiny. तो सिपाही म्यूनिटी, म्यूटनी बोली जाए या रिवॉल्ट ऑफ 1857 बोला जाए, बात एक ही है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? लॉर्ड कैनिंग हो जाएगा। At the time of 1857 revolt who was the British commanding officer at Barrackpore. तो बैरकपुर पे जो ब्रिटिश कमांडिंग ऑफिसर थे वो कौन थे? वो थे हेरसे। ठीक है, तो ब्रिटिश कमांडिंग ऑफिसर था हेरसे। ठीक, कहाँ पे? बैरकपुर में। Who has made Allahabad the emergency headquarter in 1857। तो इलाहाबाद को इमरजेंसी हेडक्वार्टर बना दिया गया था 1857 में। किसने बनाया था ये जानना है, तो ये है लॉर्ड कैनिंग। ठीक है, मतलब जो उस समय गवर्नर जनरल था उसी ने क्या कर दिया था, इलाहाबाद को इमरजेंसी हेडक्वार्टर बना दिया था। Who was the British prime minister during the revolt of 1857? तो पाल्मरस्टोन। ठीक है, पाल्मरस्टन जो है वो ब्रिटिश पार-, ब्रिटिश के, ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर थे जब रिवॉल्ट ऑफ 1857 हुआ। फिफ्टियथ क्वेश्चन क्या कह रहा है, what was the main cause of failure of revolt of 1857। तो फेलियर का जो मेन रिवॉल्ट ये था कि कोई परमानेंट लीडरशिप नहीं थी, ठीक है, कोई कॉमन स्ट्रेटजी नहीं थी, कोई सेंट्रल ऑर्गेनाइजेशन नहीं था। तो इसमें बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। First freedom struggle of 1857 failed. अब यहाँ पे फेलियर क्यों बताया गया है? ए दिया गया there was lackness of the unity of purpose in Indian sepoys, बिल्कुल सही है। ठीक है, सेकंड में कहा गया generally native king supported British, बिल्कुल सही बात है, ज़्यादातर जो नेटिव किंग्स थे उन्होंने ब्रिटिश को सपोर्ट कर दिया था। सी में कहा गया है British soldiers were better equipped and organised rather than the Indians. British soldiers को ज़्यादा चीज़ों के ज़्यादा ट्रेंड थे, इंडियन सोल्जर्स ज़्यादा ट्रेंड नहीं थे। तो इसमें तीनों ऑप्शन सही हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ दी अबव हो जाएगा। 52 देखिए, the British were able to suppress the uprising of 1857 in Rajput state because. तो राजपूत स्टेट में इन लोग ने क्यों सप्रेस कर दिया था 1857 के रिवॉल्ट को ब्रिटिशर्स ने? क्योंकि जो लोकल राजपूत लीडर्स थे, जो लो-, लोकल राजपूत रूलर्स थे, वो रिवोल्यूशनरी को सपोर्ट नहीं कर रहे थे, वो ब्रिटिशर्स को सपोर्ट कर दिए थे।
नेक्स्ट में कहा गया who was the who was called the revolt of 1857 a conspiracy. तो रिवोल्ट ऑफ 1857 को कॉन्स्पिरेसी मतलब षड्यंत्र किसने कहा है? तो जेम्स आउटरैम ने और डब्ल्यू टेलर ने कहा था। ठीक है, तो याद रखिएगा James Outram and W Taylor is the correct answer. Question number 54 में कहा गया modern historian who called revolt of 1857 as first revolt first war of independence. तो किसने ये कहा कि revolt of 1857 is the first war of independence? तो ये कहा था विनायक दामोदर सावरकर, वी डी सावरकर जी ने। नेक्स्ट में कहा गया था first Indian to write in Indian language. देखिए इंडियन लैंग्वेज में सबसे पहली बार इन 1857 के रिवॉल्ट के कॉजेज़ के बारे में, कारण क्या था 1857 के रिवॉल्ट का, ये किसने लिखा है? तो ये लिखा है सैयद अहमद खान ने। तो ए ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। 56 में देखिए क्या कहा गया। अब देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट आपको समझना है कि स्टेटमेंट दिया गया है। स्टेटमेंट में कहा गया the so called first national war of independence, ये जो हमारा नेशनल वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस था वो ना ही फर्स्ट है, ना ही नेशनल है और ना ही वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस है। ऐसा किसने कहा? तो ऐसा कहा है आर सी मजुमदार, एक हिस्टोरियन है उन्होंने। Next, who was the prominent Indian historian who did not accept 1857 revolution as a revolution. तो कौन से ऐसे हिस्टोरियन है जिन्होंने 1857 के रिवोल्यूशन को रिवोल्यूशन नहीं माना? तो ये हैं डॉक्टर आर सी मजूमदार। नेक्स्ट में देखिए क्या कहा गया, यहाँ पे मैच करना है। सबसे पहले देखिए हमको जो आता है उसको समझ लेते हैं आसानी से। ना, नाना साहब कहाँ से लड़े थे? तो कानपुर। इसके बाद अगर देखा जाए तो बख्त खान, तो ए ऑप्शन अगर देखें बख्त खान कहाँ से लड़े थे तो ये हो जाएगा दिल्ली। ठीक है, मौलवी अहमदुल्ला देखेंगे तो ये हो जाएगा अवध, कुंवर सिंह देखेंगे तो हो जाएगा आरा मतलब बिहार। ठीक है, आरा कहाँ पे है? बिहार में है। ठीक है, तो इस तरीके से अगर आप देखेंगे तो सी ऑप्शन जो है हमारा सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 59, यहाँ पे भी सेम वही चीज़ बतानी है, मैच द कॉलम बता बताना है हमको। तो सबसे पहले झांसी देख लीजिए, झांसी किससे मैच आएगा? रानी लक्ष्मीबाई। लखनऊ को अगर आप मैच करेंगे तो बेगम हज़रत महल। कानपुर मैच करेंगे फैज़ाबाद, पहले आप मैच कर लीजिए मौलवी अहमदुल्ला, ठीक है, और कानपुर को मैच कर सकते हैं अजीमुल्ला, तो सी का हो जाएगा 2। ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं ए का क्या हो जाएगा, 4 हो जाएगा। ठीक, ए का 4। अब इसको आप लोग देख लीजिएगा, बाकी हमने आपको बता दिया। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में मैच द फॉलोइंग बोला गया है। नाना साहब की बात करी गई है तो कहाँ से जुड़ जाएंगे? कानपुर से जुड़ गए। ठीक है, मौलवी अहमदुल्ला की बात अगर करी जाए तो इनको कहाँ से जोड़ दें हम लोग? देखिए राम दीवान, मनी राम दीवान की बात करी जाए असम से जोड़ दीजिए। नाना साहब को कहाँ से जोड़ दीजिए? कानपुर से जोड़ दीजिए। बाकी बचे कौन? अहमदुल्ला बचे और नवाब हामिद अली खान बचे, तो नवाब हामिद अली खान को दिल्ली से जोड़ दीजिए और अहमदुल्ला कहाँ से जुड़ जाएंगे? लखनऊ से जुड़ जाएंगे।
डी ऑप्शन इसमें सही है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 61, असर्शन दिया गया है, रीज़न दिया गया है, आपको बताना है कौन सा सही है। देखिए इसमें क्या कहा गया, the war of independence of 1857 failed due to secure freedom to to secure freedom from British government. बिल्कुल सही है, first war of independence fail हो गया था, हम लोग को फ्रीडम नहीं मिल पाई थी ब्रिटिश गवर्नमेंट से। रीज़न क्या दिया गया, the leadership of Bahadur Shah Zafar did not have popular support and most of the Indian rulers of of important state shield away from the struggle. दोनों बातें बिल्कुल सही हैं और जो रीज़न है वो करेक्ट स्टेटमेंट है असर्शन का, तो इसमें ए ऑप्शन जो होगा वो सही हो जाएगा। Assertion is correct, reason is correct और जो टू करेक्ट एक्सप्लेनेशन है असर्शन का रीज़न, ठीक है। Which of the following group did not participate in the revolt of 1857? तो रिवॉल्ट ऑफ 1857 में कौन कौन पार्टिसिपेट नहीं किया था? एग्रीकल्चरल लेबर किए थे, साहूकार नहीं किए थे, फार्मर्स भी किए थे, लैंडलॉर्ड्स भी नहीं किए थे, ठीक है। तो इसमें कौन कौन नहीं किया था? 2 और 4 नहीं किए थे, तो इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 63 है, which part of Bihar was unaffected with the revolt of 1857? 1857 के रिवॉल्ट से कौन अनअफेक्टेड था? ठीक है, तो सिंपल सी बात है, दानापुर इफेक्ट हुआ था, पटना भी हुआ था, आरा भी हुआ था, मुजफ्फरपुर भी हुआ था, बस मुंगेर नहीं हुआ था। तो इसमें बी ऑप्शन सही हो जाएगा, that is only 5। Next देखिए, which among the following British officer lost their life at Lucknow? तो लखनऊ में जब रिबिलियन हो रहा था, रिवोल्यूशनरी जब आए थे, तो इन्होंने किसको किसको ख़त्म कर दिया था, कौन से ब्रिटिश ऑफिसर को ख़त्म कर दिया था? तो जॉन निकलसन की बात नहीं करेंगे, बाकी जनरल नील हो गए, मेजर हैवलॉक थे और साथ ही साथ हेनरी लॉरेंस, इन तीनों को मार दिया था किसने, जो रिवोल्यूशनरी थे उन लोगों ने, ठीक है। तो इसमें 2 3 4 इसमें आंसर सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, what was the object of Queen Victoria's proclamation of 1858? तो जो ऑब्जेक्टिव था क्वीन विक्टोरिया प्रोक्लेमेशन का 1858 का, वो क्या था? To disclaim any intention to annex Indian state. बिल्कुल सही बात है, इन्होंने कहा था कि हम आगे से कोई भी स्टेट को एनेक्स नहीं करेंगे। To place the Indian administration under British crown, तो ये भी बात सही है। इन्होंने क्या कहा कि जो हमारा इंडियन का इंडिया का एडमिनिस्ट्रेशन था वो अब ब्रिटिश क्राउन के अंडर रहेगा, ईस्ट इंडिया कंपनी के अंडर नहीं रहेगा। थर्ड कहा गया to regulate East India Company trade with India, ये बिल्कुल गलत है, ईस्ट इंडिया कंपनी का काम ही बिल्कुल ख़त्म कर दिया था। तो 1 एंड 2 इसमें ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या है? ए ऑप्शन सही है, that is both 1 and 2। तो ये हमारे पास जो क्वेश्चंस थे 65 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे किसके, रिवॉल्ट ऑफ 1857 के। आज के फिलहाल नहीं रखेंगे। Thank you very much, good bye, जय हिंद।